सो, uh, सभी को दोबारा नमस्कार। और I hope कि आप सब अपने घर में अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, सेफ होंगे और सब लोग अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे, right. Okay, so last class में हमने जो बेटा बजट चैप्टर किया था, जो बजट हमने पढ़ाई करी थी, उसमें हमने बजट के बारे में समझा था कि बजट क्या होता है और कब पेश होता है, क्यों बनाया जाता है, कौन बनाता है इसको। और हमने उसमें रिसिप्ट के बारे में मैंने आपको बताया था कि बजट में दो साइड्स होती हैं, एक होती है रिसिप्ट साइड और एक होती है एक्सपेंडिचर साइड। ये मैंने आपको दो साइड्स के बारे में बताया था कि गवर्नमेंट के पास एक तरफ से पैसा आता है और एक तरफ से पैसा खर्च होता है। ये दो साइड्स होती हैं बजट के अंदर, राइट। एक बार देख लेते हैं दोबारा बजट, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। बजट के अंदर बेटा मैंने आपको दो साइड्स बताई थी, एक बताई थी मैंने आपको रिसिप्ट साइड और एक बताई थी बेटा मैंने आपको एक्सपेंडिचर साइड। ये बताया था बेटा मैंने आपको। रिसिप्ट मैंने आपको दो तरह की बताई थी, रिसिप्ट मैंने आपको दो तरह की बताई थी। अगर मैं रिसिप्ट के बारे में बात करूं तो मैंने आपको दो तरह की रिसिप्ट्स बताई थी। कौन कौन सी रिसिप्ट्स बताई थी, अगर आप मुझे कोई कमेंट बॉक्स में बताना चाहेंगे कौन कौन सी मैंने रिसिप्ट्स बताई थी मैंने। यस, मैंने दो तरह की रिसिप्ट्स बताई थी। एक बताई थी मैंने आपको Revenue receipt और एक बताई थी मैंने आपको Capital receipt, राइट। दो तरह की मैंने आपको रिसिप्ट्स के बारे में बताया था। एक बताया था मैंने आपको Revenue receipt के बारे में और एक बताया था बेटा मैंने आपको Capital receipts के बारे में। सेम एज इट इज आज जो हम कवर करने वाले हैं वो करेंगे हम अपने एक्सपेंडिचर्स को। एक्सपेंडिचर्स बेटा अगेन दो तरह के होते हैं हमारे पास एक्सपेंडिचर्स, एक होते हैं Revenue एक्सपेंडिचर और एक होते हैं बेटा capital expenditure. One is revenue expenditure and second is capital expenditure. दो तरह के हमारे पास यहाँ पे एक्सपेंडिचर्स होते हैं। डिटेल में पढ़ेंगे, बहुत मस्ती से पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे सारी चीज़ें। कहीं पर भी कोई डाउट आता है, मैं लिंक में बेटा अपना फ़ोन नंबर, व्हाट्सएप नंबर ज़रूर डाल दूंगा, आप वहाँ से मुझे डाउट सेंड कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में अगर आप लिखेंगे वहाँ से भी मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर करूँगा, ठीक है। ओके, सो मेरी एक रिक्वेस्ट और है, जिन बच्चों ने लास्ट वीडियो नहीं देखी है वो फटाफट से बेटा वीडियो देख लो, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं लास्ट वाली वीडियो में जो कंटेंट मैंने जहाँ पे छोड़ा था वहाँ से मैं आगे कंटिन्यू करूँगा। तो अगर चैप्टर पूरा समझना है, हंड्रेड परसेंट समझना है, तो पहले इससे पहली वाली वीडियो जो मैंने अपलोड करी हुई है वो देखिए। कहोगे तो मैं आपको लिंक बॉक्स में उसका लिंक भी शेयर कर दूंगा, मैं लिंक शेयर कर दूंगा उसको। अदरवाइज अब जब आप मेरी वीडियोस पे जाओगे तो वहाँ पे लिखा होगा चैप्टर Budget Part 1, तो वो वीडियो ज़रूर देखो क्योंकि वो इंट्रोडक्शन है।
और मैंने उसमें रिसिप्ट्स के बारे में सारी डिटेलिंग बताई हुई है। आज जो मैं आपको बताऊंगा वो उसके आगे का बताऊंगा और उसमें क्या-क्या चीज़ें होंगी वो होंगी एक्सपेंडिचर्स के बारे में। तो एक्सपेंडिचर को आज हम डिटेल में समझने वाले हैं। रिसिप्ट्स को हमने कवर कर लिया था अपने फर्स्ट वीडियो में, एक्सपेंडिचर को आज हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे, राइट। चलिए फटाफट से चलते हैं बेटा। I hope कि आपके सामने एक स्क्रीन पे पीडीएफ आ गई होगी, उस पीडीएफ को एक बार गो थ्रू कर लेते हैं। लास्ट क्लास में जो हमने कवर किया था बेटा वो हमने चैप्टर बजट के बारे में कवर किया था। एक छोटी सी एक रिवीजन ले लेते हैं फटाफट से उस चैप्टर के बारे में। Government budget and the economy. Government budget क्या होता है? It is the record of estimated receipt and expenditure of the government over the financial year April 1 to 31 March. Government budget क्या होता है कि सर एक फाइनेंशियल प्लानिंग होती है गवर्नमेंट की कि आने वाले फाइनेंशियल ईयर के अंदर, आने वाले अकाउंटिंग ईयर के अंदर हमारी एस्टिमेटेड, अनुमानित एस्टिमेटेड रिसिप्ट्स कितनी होंगी और एस्टिमेटेड एक्सपेंडिचर्स कितने होंगे, इसको हम बोलते हैं Government Budget. एक बार डेफिनेशन दोबारा देखते हैं बेटा। Government budget, it is a record of estimated receipt and expenditure of the government over the financial year April 1 to 31 March. जो हमारी रिसिप्ट्स होती हैं बेटा वो दो तरह की होती हैं। सबसे पहले हम कंपोनेंट देखते हैं बजट के, एक Revenue Budget और एक Capital Budget। Revenue Budget क्या होता है? Revenue receipts plus revenue expenditure is called revenue budget. और Capital Budget क्या होता है बेटा? Capital Budget होता है capital receipts plus capital expenditures. अब आते हैं सबसे पहले हम रिसिप्ट्स के ऊपर, जो मैंने लास्ट क्लास में, जो मैंने लास्ट वीडियो में आपको डिटेलिंग में समझाया हुआ है कि रिसिप्ट दो तरह की होती हैं, revenue receipt and capital receipts. Revenue receipts क्या होती हैं सबसे पहले समझते हैं Revenue receipts के बारे में, इसकी डेफिनेशन देखते हैं। Which neither increase liability nor decrease assets, जिसके होने से ना तो कोई असेट्स पे ना कोई लायबिलिटीज पे फर्क पड़ता है। सिंपल और हिंदी भाषा के अंदर कि सर ना तो असेट्स पे और ना ही लायबिलिटीज पे, दोनों में से किसी पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, उसको हम बोलते हैं revenue receipts, which neither increase liability nor reduce any assets. ये डेफिनेशन आप लिख के आओगे। मैं सभी स्टूडेंट से बेटा रिक्वेस्ट करूंगा, जो मैंने आपको ये लाइन शेयर करी है कि which neither increase liability nor decrease any assets, ये लाइन आप लिख के आओगे Revenue receipts की डेफिनेशन में। अब आते हैं फटाफट से बेटा एक बार स्क्रीन पे देखते हैं जल्दी से Capital receipts के बारे में। किसके बारे में? Capital receipts के बारे में कि Capital receipts क्या होती हैं। Capital receipts क्या होती हैं बेटा, ध्यान से देखो। Capital Budget के अंदर एक आता है Capital receipts, और इसकी डेफिनेशन क्या है? Which either increase liability और decrease assets. Which either increase liability और डिक्रीज असेट्स, या तो जिससे आपकी लायबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी या फिर आपके असेट्स कम हो जाएगी, उसको हम बोलते हैं Capital receipts. चलें बेटा आगे। अब आज का जो हमारा टॉपिक है मेनली वो उस पर आते हैं बेटा एक्सपेंडिचर्स पे।
Revenue expenditures and capital expenditure. जल्दी से समझते हैं बेटा। सर दो तरह के एक्सपेंडिचर्स होते हैं। सबसे पहला एक्सपेंडिचर होता है Revenue एक्सपेंडिचर। Revenue एक्सपेंडिचर कौन सा होता है, इसकी डेफिनेशन देखते हैं। Which neither decrease liability nor increase assets. कोई भी गवर्नमेंट ऐसा खर्चा कर रही है, गवर्नमेंट कोई भी ऐसा एक्सपेंडिचर कर रही है जिससे ना तो गवर्नमेंट के असेट पे फर्क पड़ेगा और ना ही लायबिलिटीज पे फर्क पड़ेगा। गवर्नमेंट कोई भी अपना ऐसा एक्सपेंसेस कर रही है, गवर्नमेंट कोई भी ऐसा अपना खर्चा कर रही है जिससे उसकी असेट्स और लायबिलिटीज दोनों पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, वो कौन सा एक्सपेंडिचर है? वो है revenue expenditure, which neither reduce any liability nor create any assets, which neither reduce any liability nor reduce, uh, create any assets, उसको हम बोलते हैं Revenue एक्सपेंडिचर। स्क्रीन पे देखेंगे बेटा फटाफट से, इसके कुछ मैंने एग्जांपल्स दिए हुए हैं, वो एग्जांपल फटाफट देखते हैं कि कौन-कौन से Revenue एक्सपेंडिचर हैं। आपके पेपर में ये आ सकता है कि what is revenue expenditure and write its examples. तो जो मैंने एग्जांपल्स आपके स्क्रीन पे शेयर किए हुए हैं बेटा, इसको एक एक ध्यान से देखना। Old age pension, scholarship, interest payment, salaries, subsidies, expenditure on defence, gift and grant by the government etcetera. ये सारे क्या हैं बेटा? ये सारे के सारे हमारे एग्जाम्पल्स हैं किसके? Revenue एक्सपेंडिचर्स। आ गया समझ में? कोई डाउट बेटा इसके अंदर? कोई भी कहीं पर भी डाउट है बेटा? मैं इसको एक काम करता हूँ, मैं इसको हाईलाइट कर देता हूँ और हाईलाइट करने के बाद फिर आप इसके एक बार, अ, देखिए कि इनमें अगर कहीं पे कोई डाउट आता है तो मुझे बताइए। Old age pension, old age pension क्या होता है? गवर्नमेंट जितने भी वृद्ध लोग होते हैं उनको पेंशन देती है उनके खर्चे के लिए। तो गवर्नमेंट का वो क्या है? Revenue expenditure. क्योंकि गवर्नमेंट के उसके खर्चे करने से क्या हुआ, कोई भी गवर्नमेंट को बाद में उससे कोई लायबिलिटी कम नहीं हो रही और ना ही गवर्नमेंट की उससे असेट्स कम हो रही है। गवर्नमेंट मिड डे मील देती है, जो सरकारी स्कूल होते हैं, जो गवर्नमेंट स्कूल्स होते हैं, वहाँ पे बच्चों को फ्री एजुकेशन मिलती है, फ्री ड्रेस मिलती है, फ्री बुक्स मिलती हैं, मिड डे मील मिलता है। तो वो जितना भी खर्चा गवर्नमेंट कर रही है that is called revenue expenditure. क्या कहलाएगा वो? Revenue expenditure. चलती है, आगे चलते हैं बेटा। स्कॉलरशिप, गवर्नमेंट स्कॉलरशिप देती है बच्चों को, जो बच्चे अच्छे होते हैं, जिनको ज़रूरत होती है, या तो वो इकोनॉमिकली भी मतलब उनको ज़रूरत है, या वो पढ़ाई में बहुत अच्छे हैं, तो गवर्नमेंट उनको स्कॉलरशिप्स प्रोवाइड करती है हायर एजुकेशन के लिए या स्कूल लेवल पे एजुकेशन लेने के लिए। इंटरेस्ट पेमेंट, गवर्नमेंट ने लोन लिया है, अब लोन लिया है तो ब्याज तो देना पड़ेगा, इंटरेस्ट देना पड़ेगा, तो जो इंटरेस्ट हम दे रहे हैं वो क्या कहलाएगा? Revenue expenditures. गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ होते हैं, उनको सैलरी देनी पड़ती है, तो वो भी क्या है गवर्नमेंट की? Revenue expenditure. सब्सिडीज़ क्या होता है? सब्सिडीज़ होता है माय डियर, अ लेमन लैंग्वेज में सब्सिडीज़ को हम डिस्काउंट बोल सकते हैं।
इकोनॉमिक हेल्प बोल सकते हैं। टैक्सेस लगा, टैक्सेस में गवर्नमेंट ने 18% चार्ज करा, आपको 5% की सब्सिडी दे दी। 18% चार्ज कर रही है, 5% की सब्सिडीज मिल गई, कितना परसेंट हो गया? 13%। तो 5% जो आपको डिस्काउंट मिला है वो क्या कहलाएगा? सब्सिडीज। एक्सपेंडिचर ऑन डिफेंस, इसको मुझे बताने की जरूरत नहीं है। Gifts and grants by the government, government ने कोई भी गिफ्ट दिया है, ग्रांट दी है स्टेट गवर्नमेंट को या फिर बाहर किसी को ग्रांट्स दिए हैं, तो वो भी क्या कहलाएगा बेटा हमारा? Revenue expenditure. आगे समझ में? चलिए नेक्स्ट, अब आते हैं बेटा हमारे कैपिटल एक्सपेंडिचर। सबसे इंपॉर्टेंट है हमारा कैपिटल एक्सपेंडिचर। क्या होता है? गवर्नमेंट कोई भी ऐसा खर्चा कर रही है, government is doing an any expenditure which either create asset और रिड्यूस लायबिलिटी। गवर्नमेंट कोई भी ऐसा खर्चा कर रही है जिसके होने से या तो उनकी असेट्स बढ़ रही है या उनकी लायबिलिटी कम हो रही है, उसको हम बोलते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर। क्या बोलते हैं उसको हम? Capital expenditure, which either decrease liability और increase assets, which either decrease liability और इंक्रीज असेट्स। ध्यान से देखेंगे बेटा स्क्रीन पे, एग्जाम्पल पे आते हैं, purchase and construction of building. देखो गवर्नमेंट कोई भी परचेज करती है बिल्डिंग तो असेट्स बढ़ रही है, कोई लैंड, अ, खरीद रही है तो असेट्स बढ़ रही है, कोई बनी बनाई, अ, कोई बिल्डिंग, कोई लैंड खरीद के उस पर बिल्डिंग बना रहे हैं। अब जैसे गवर्नमेंट ने एयरपोर्ट की जगह एक्वायर, मतलब, अ, गवर्नमेंट ने एयरपोर्ट बना रही है तो वो लैंड उसकी असेट है। अब वहाँ पे एयरपोर्ट एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो जाएगा, वो भी उनकी असेट है। तो जो खर्चा हो रहा है एयरपोर्ट को बनाने में, इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने में, वो जो एक्सपेंडिचर है बेटा, that expenditure is called capital expenditure. क्या कहलाएगा वो? कैपिटल एक्सपेंडिचर। क्यों कहलाएगा? क्योंकि सर वो जो बिल्डिंग हमने तैयार करी है, जो कंस्ट्रक्शन करी है, जो लैंड हमने तैयार करी है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर हमने तैयार किया है, वो हमारी असेट्स क्रिएट हो रही हैं, हमारी एसेट है, हमारी मतलब हमारी गवर्नमेंट की वो एसेट हो गई है। और कोई भी ऐसा खर्चा जिसके असेट, जिसके होने से या तो असेट्स या लायबिलिटीज़ पे इफेक्ट पड़े, वो कहाँ जाएगा? वो जाएगा कैपिटल एक्सपेंडिचर के अंदर। ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आता है बेटा हमारा loan by central government to state government. अब सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट गवर्नमेंट को लोन दिया है, loans by central government to state government, पैसा गया, पैसा गया नहीं गया? पैसा गया, लेकिन हमारे क्या क्रिएट हो गए? डेटर्स क्रिएट हो गए। और डेटर्स कौन होते हैं हमारे? असेट्स। अगर आप अकाउंट्स के बच्चे हो, अगर अगर आप कॉमर्स के हो, ह्यूमैनिटीज़ के बच्चे के पास भी Economics होती है, इसलिए बोल रहा हूँ मैं। अगर आप, अ, ह्यूमैनिटीज़ के हो तो मैं आपको बता दूं बेटा, जब हम किसी को लोन देते हैं, पैसा देते हैं उधार, तो वो बंदा हमारा क्या हो जाता है? डेटर्स हो जाता है अकाउंट्स की भाषा में।
और डेटर्स को हमेशा हम कहाँ रिकॉर्ड करते हैं? एसेट साइड के अंदर। तो जब हमने किसी को पैसा दिया तो डेटर्स बढ़ गए, डेटर्स बढ़ गए मतलब हमारे एसेट्स बढ़ गए। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। Repayment of loan. Repayment of loan का मतलब क्या होता है कि हमने कहीं से लोन लिया हुआ था, अब वो लोन हम वापस दे रहे हैं। आपने बैंक से लोन लिया पचास लाख का, वो लोन आप, आप रीपे कर रहे हो, तो आपके पास से पैसा जाएगा या आएगा? पैसा जाएगा, तो एक्सपेंडिचर हो गया, खर्चा हो गया आपका। सपोज गवर्नमेंट ने वर्ल्ड बैंक से पाँच करोड़ का लोन लिया हुआ था, अब वो जो लोन लिया हुआ था पाँच करोड़ का, गवर्नमेंट उसको क्या कर रही है? वापस कर रही है, तो पैसा जाएगा, एक्सपेंडिचर है, लेकिन वो पाँच करोड़ रुपए वापस करने से हमारी लायबिलिटी कम हो जाएगी। क्या कम हो जाएगी? हमारी लायबिलिटी कम हो जाएगी। तो इसलिए वो कौन सा एक्सपेंडिचर है? वो कहलाएगा कैपिटल एक्सपेंडिचर। क्यों कहलाएगा कैपिटल एक्सपेंडिचर? क्योंकि सर जो हमने पैसे आईएमएफ को, वर्ल्ड बैंक को वापस करे हैं, हमारा खर्चा हुआ है, लेकिन उस खर्चे से क्या होगा, हमारी लायबिलिटी कम हो रही है, कम हो रही है, इसलिए वो कहलाएगा कैपिटल एक्सपेंडिचर। चलिए आगे चलते हैं बेटा। तो तीन पॉइंट हमने यहाँ, यहाँ पे देखे। सबसे पहला पॉइंट हमने क्या देखा? Purchase and construction of building, land, machinery, shares etcetera, और ये क्यों? क्योंकि हमारी एसेट्स क्रिएट हो रही हैं। दूसरा पॉइंट हमने देखा loan by the central government to state government, और तीसरा हमने देखा बेटा रीपेमेंट ऑफ लोन। एक बार फटाफट से सारे पॉइंट्स को एक बार कवर कर लो बेटा। Revenue एक्सपेंडिचर, कैपिटल एक्सपेंडिचर दोनों को एक बार कवर कर लो, देख लो एक बार। स्क्रीनशॉट लेना है स्क्रीनशॉट ले लो, और अगर पेन डाउन करना है तो पेन डाउन कर लो फटाफट से। जल्दी से बेटा कॉपी निकालो और जल्दी से सारे पॉइंट लिख लो। कहीं पे कोई डाउट है पूछ सकते हो। स्क्रीनशॉट लेना बेटा, स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए आगे चलते हैं बेटा फटाफट से। अब होता है Budget Deficit. Budget Deficit क्या होता है बेटा? जब हमारे एक्सपेंडिचर्स ज़्यादा होते हैं रिसिप्ट से, जब हमारे एक्सपेंडिचर्स ज़्यादा होते हैं रिसिप्ट से, तो हमारे क्या होता है, Budget Deficit में चले जाता है। कहाँ चले जाता है? Budget Deficit में चले जाता है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे हम ये, हम ये कहते हैं कि सर हमारी जो गवर्नमेंट की रिसिप्ट्स हैं वो तो हैं कम, गवर्नमेंट की रिसिप्ट्स हैं कम और खर्चे हैं ज़्यादा। रिसिप्ट्स हमारी कम हैं और खर्चे हमारे ज़्यादा हैं, तो हम कहाँ चले जाएँगे? हम चले जाएँगे बेटा डेफिसिट के अंदर। कहाँ चले जाएँगे? डेफिसिट के अंदर। तो जो डेफिसिट्स होते हैं बेटा ये तीन तरीके से होते हैं, तीन टाइप्स के हमारे डेफिसिट्स होते हैं। कौन-कौन से होते हैं जल्दी से देखते हैं बेटा। और अगर आप सीए फाउंडेशन में हो या सीएमए फाउंडेशन में हो या सीएस फाउंडेशन में हो या बीकॉम एमकॉम के अंदर हैं या बीए एमए के अंदर हैं, आप किसी भी, किसी भी फील्ड के अंदर हैं और आप Economics पढ़ते हैं और आपके अगर कहीं पे कोई डाउट है तो आप मुझे व्हाट्सएप कर दीजिए, आप मुझे मेरे कमेंट बॉक्स में अपने डाउट्स शेयर कर दीजिए। एक एक डाउट क्लियर करूँगा आपका, छोड़ूँगा नहीं आपको। जब तक आपके डाउट क्लियर नहीं हो जाएँगे, Sagar Jain Sir का आपसे प्रॉमिस है कि आपको कहीं पे भी छोड़ेंगे नहीं। मेरी जिद है कि आपको आपके एग्ज़ाम के अंदर 100% Marks दिलाने हैं। बस आप विश्वास करिए और जुड़ जाइए मेरे साथ 100% की तैयारी करने के लिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं बेटा। Budget Deficit क्या होता है? Budget deficit occurs when budget expenditure is greater than budget receipts. दूसरा जल्दी देखिए ध्यान से, Budget Deficit का फॉर्मूला क्या लिखा हुआ है हमने? Budget expenditure minus budget receipts. Next, revenue deficit, revenue expenditure minus revenue receipt. मैंने आपको बताया था कि हमारे पास तीन तरह के डेफिसिट्स होते हैं, वो तीनों मैं आपसे डिस्कस करूंगा। सबसे पहले हमारे पास Revenue Deficit होता है, दूसरा होता है Fiscal Deficit और तीसरा होता है बेटा प्राइमरी Deficit। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे, जो आज हम डिस्कस करेंगे वो करेंगे हम Revenue Deficit के बारे में। अभी Revenue, Revenue Deficit होता क्या है सबसे पहले देखते हैं बेटा। इस इस वाले पॉइंट को मैं हाईलाइट करता हूँ कि हम कौन सा डिस्कस करने वाले हैं। हम डिस्कस करेंगे बेटा Revenue Deficit के बारे में। I hope कि आप सबको दिखाई दे रहा होगा। Revenue Deficit क्या होता है? When revenue expenditure is greater than revenue receipt, उसको हम बोलते हैं Revenue Deficit, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं बेटा। Fiscal Deficit, Fiscal Deficit का फॉर्मूला क्या लिखा हुआ है ध्यान से देखिए। Fiscal Deficit होता है बेटा budget expenditure minus budget receipts other than borrowings. Budget expenditure minus budget receipt other than borrowings, उसको हम बोलते हैं Fiscal Deficit. बहुत मेहनत कर रहा हूं बेटा आप लोगों के लिए, बढ़िया तरीके से मेहनत करो और अपने सपनों को पूरा करो, क्योंकि अगर अपने सपने पूरे नहीं करे ना बेटा तो ज़िंदगी में कुछ नहीं किया। सपने देखो, देखना बहुत अच्छी बात है, लेकिन उनको पूरा करने के लिए ना जितनी मेहनत कर सकते हो उस मेहनत में कभी कमी मत लाना। वो जो बैठा है ना ऊपर, भगवान कहते हैं, ईश्वर कहते हैं, अल्लाह कहते हैं, गॉड कहते हैं, जो आपको कहने का मन है वो कहो। वो बस एक ही चीज़ कहता है कि बंदे तू मेहनत कर, मेहनत में पीछे मत हट, फल देने के लिए मैं बैठा हूँ। सक्सेस अपने आप आपके पीछे आएगी, अपने आप। चलिए, तो Budget Deficit तीन तरह के होते हैं बेटा, revenue deficit and fiscal deficit. Fiscal deficit क्या होता है बेटा? Budget expenditure minus budget receipts other than borrowings, ये हमारा फॉर्मूला होता है। और इसका एक फॉर्मूला और है बेटा, वो भी ध्यान से देख लो। Revenue expenditure plus capital expenditure minus revenue receipt plus capital receipt other than borrowings. Borrowings को हटा देना बेटा यहाँ पे। इसका एक फॉर्मूला और होता है बेटा, वो मैं आपको बता दूं, fiscal deficit is equal to borrowings.
ठीक है, अगर आपको नोट करना है फॉर्मूले एक बार नोट कर लो फटाफट से, आपकी स्क्रीन के सामने है। आपको पेन कॉपी अगर आप लेके बैठे हो तो आप नोट कर लो, पेन कॉपी नहीं है तो आप कुछ नहीं, अभी स्क्रीन शॉट ले लो आप, स्क्रीन शॉट लेने के बाद बाद में उसको आप नोट कर लो। ठीक है, चलिए तो कंटिन्यू करें बेटा, आगे चलते हैं फटाफट से। नेक्स्ट प्राइमरी डेफिसिट, तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट जो हमारे पास है, क्या फॉर्मूला लिखा हुआ है इसका? Primary deficit is equal to fiscal deficit minus interest payment. Fiscal deficit minus interest payment. अब लेट सपोज प्राइमरी डेफिसिट का मतलब क्या होता है, लेट सपोज हमने 40 करोड़ का लोन लिया Fiscal Deficit, और सर इसमें से हमने 10 करोड़ लिया था जो लास्ट ईयर हमने लोन लिया था उस पर इंटरेस्ट पे करने के लिए। सर 40 करोड़ का तो हमारा Fiscal Deficit है और 10 करोड़ का क्या है, इंटरेस्ट पेमेंट। तो सर इस साल का नेट डेफिसिट कितना हुआ, 30 करोड़। इसे हम बोलते हैं primary deficit. Sir fiscal deficit 40 crore, मतलब इतनी हम बोरिंग कर रहे हैं। लास्ट ईयर जो हमने लोन लिए थे उस पर हमें इस साल इंटरेस्ट पे करना है, वो कितना है, 10 करोड़। तो सर इस साल का जो नेट डेफिसिट निकल के आया है उसे हम बोलते हैं प्राइमरी डेफिसिट। क्या बोलेंगे उसको हम, प्राइमरी डेफिसिट। पॉइंट समझ में आया? कोई डाउट बेटा इसके अंदर? कोई डाउट बेटा इसके अंदर? जल्दी पूछो, नहीं है कोई भी डाउट? चलिए सो, आगे चलते हैं बेटा। प्राइमरी डेफिसिट हमें समझ में आ गया। नेक्स्ट है जीरो प्राइमरी डेफिसिट। क्या लिखा हुआ है? Zero primary deficit. Zero primary deficit होता है बेटा जब हम लोन लेते हैं, जब हम लोन ले रहे हैं और सिर्फ किस पर्पस के लिए, जो हमने लास्ट ईयर लोन लिए हैं उनको पे करने के लिए, उसको हम बोलेंगे जीरो प्राइमरी डेफिसिट। इसका मतलब जो भी हम लोन ले रहे हैं, जो भी हमारा Fiscal Deficit हो रहा है, वो सिर्फ किस लिए हो रहा है, इंटरेस्ट पेमेंट करने के लिए। ध्यान से देखो इस वाले पॉइंट को, fiscal deficit is equal to interest payment, FD is equal to interest payment. It means government has to borrow only for interest payment, that is called zero primary deficit. आगे समझ में? कोई डाउट बेटा इसके अंदर? कोई भी कैसा भी कोई भी डाउट हो बेटा पूछ सकते हो। हमने यहाँ पे एक बार मैं आपको शुरू से दिखा देता हूँ बेटा, बजट के बारे में पढ़ा। बजट कौन पेश करता है? Finance minister. Finance minister of a country, जो भी रूलिंग पार्टी होता है उसका जो फाइनेंस मिनिस्टर होगा, ही और she will represent the government budget in the parliament in front of the all the ministers. That is And generally it is in February month, first week of the February. और फाइनेंशियल प्लानिंग होती है एक तरह से गवर्नमेंट की, जो बजट होता है वो जैसे गवर्नमेंट की फाइनेंशियल प्लानिंग होती है फ्यूचर के लिए, और पास्ट में हमने क्या अचीव किया, क्या हमने लूज़ किया, उसके बारे में भी फाइनेंस मिनिस्टर डिस्कस करते हैं। फिर इसमें हमने पढ़ा कि दो तरह के बजट होते हैं बेटा, एक Revenue Budget होता है, Capital Budget होता है। Revenue Budget में हमारे Revenue receipt और Revenue एक्सपेंडिचर्स आते हैं, और Capital Budget के अंदर Capital receipt और कैपिटल एक्सपेंडिचर्स आते हैं। हमने पढ़ा कि सर यहाँ पे जो रिसिप्ट्स होती हैं वो दो तरह की होती हैं, एक होती है Revenue receipt और एक होती है Capital receipt. ऐसे बेटा हमारे पास दो तरह के एक्सपेंडिचर होते हैं, Revenue एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर। ये मैंने पूरा आपको डिस्कस किया, आपको स्क्रीनशॉट लेना है स्क्रीनशॉट ले सकते हो बेटा अभी। फिर हमने पढ़ा इसमें Budget Deficit के बारे में। Budget Deficit के बारे में मैंने आपको बताया जब हमारे खर्चे ज़्यादा होंगे और हमारी इनकम कम होगी तो उसको हम क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे उसको? Budget Deficit. खर्चे ज़्यादा हैं, इनकम कम है, रिसिप्ट कम है, एक्सपेंडिचर ज़्यादा है, तो हम क्या बोलेंगे? Budget Deficit. फिर हमने देखा सर ये तीन तरह का होता है, Revenue Deficit, Fiscal Deficit और प्राइमरी Deficit. इन तीनों को डिस्कस करने के बाद फिर हम आए जीरो प्राइमरी Deficit पे, ठीक है, डन। यहाँ पे बेटा यहाँ तक कोई डाउट है तो पूछो, मेजर मेजर हमने पूरा कवर कर लिया है, यहाँ तक कोई डाउट है तो पूछो। इसके बाद एक टॉपिक जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो मैं आपका नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगा। इस वीडियो में हम सिर्फ इतना ही रखेंगे। नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो आपका कवर करने वाला हूँ बेटा वो होगा आपका आ, बजट के ऑब्जेक्टिव्स। जी हाँ, ये छः नंबर का या चार नंबर का पक्का पक्का आने की पूरी पूरी उम्मीद रहती है, तो इसलिए उस वीडियो को बेटा बिल्कुल स्किप मत करना। इसके बाद वो वीडियो आएगी ऑब्जेक्टिव्स ऑफ Government Budget, कि गवर्नमेंट जो बजट बनाती है वो क्यों बनाती है, क्या उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, वो सारी चीज़ें बेटा नेक्स्ट वीडियो में मैं कवर करूंगा। I hope कि इस वीडियो के अंदर आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, ये चैप्टर आपने बहुत डीपली समझ लिया होगा। स्टिल मैं दोबारा बार बार कह रहा हूँ बेटा, कोई भी डाउट आता है आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, आप मुझे व्हाट्सअप कीजिए, मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर करूँगा, ठीक है। चलिए इसी इस वीडियो के साथ इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ नए टॉपिक के साथ पूरी एनर्जी के साथ दोबारा मिलते हैं, ठीक है। Thank you, thank you so much, love you all, thank you.